आज श्री नरेंद्र मोदी जी जो हिंदुस्तान के चौकीदार अपने आपको कहते हैं तो चौकीदार नहीं हैं वो भागीदार हैं हिंदुस्तान में जितने भी व्रष्टाचार हुए हैं सारे व्रष्टाचार स्री नरेंद्र मोदी जी के इसारे पर हुए हैं मेहुल चौकसी ने भी अरुन जेटली की बेटी के एकाउंट में पैसे ट्रांसफर किये हैं और उसके बाद श्री नरेंद नामोदर दास मोधी उस पर चुपी सादे हुए हैं विजय मालिया भाग गया मेहुल चोकसी भाग गया ललित मोदी भाग गया जितने भी लोग थे सारे लोग हिंदुस्तान के भाग गये और किसान जो विचारा जिसको आवसक्ता थी पैसे की जिसको मूल गूत आवसक्ता थी पैसों की वो उनको नहीं मिल पाया नरेंद्र मोदी जी से उनके इस ठीपे की मांग करते हैं और CBI को जिस तरह से नरेंद्र मोदी जी अपने कबजे में रखना चाते हैं उनके उपर जो जाच होने जा रही थी राफेल घोटाले में उनको डर था कि वो जेल चले जाएंगे उसकी वज़ा से CBI के चीफ को हटा इससे बड़ा निंदनी और हिंदुस्तान के लोकतंतर का गला घोटने का काम और नहीं हो सकता हम सभी युवक कॉंग्रेशी जनपज जाउनपुर के उनके इस तीफे की मांग करते हैं और आज हम जल समाधी ले रहे हैं और यह सांकेतिक जल समाधी है और हमें लगता है कि कि आज हो कॉंग्रेशी को जल समाधी लेने की आवसिकता पड़ी है आने वाले समय में सारे हिंदुस्तान के लोग नरेंद्र मोधी के खिलाब खड़े होंगे और बगावती सूर अपनाएंगे जिससे की लोकतंतर को बचाना पड़ेगा और लोकतंतर को बचाने के लिए ह हम सब लोग खड़े हैं नरेंद्र मॉधी सिस्तिफाद दोस्तिफाद बचानाओ